हेलो मेडिक्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हो। तो चलिए आज हम nephrotic syndrome के बारे में पढ़ते हैं कि ये क्या होता है और कैसे बॉडी को अफेक्ट करता है। लेकिन nephrotic syndrome पढ़ने से पहले एक बार किडनी की एनाटॉमी को थोड़ा सा अच्छे से रिव्यू कर लेते हैं ताकि इस कंडीशन को आसानी से समझा जा सके। तो जैसे कि आप सब जानते होंगे कि इंसान के शरीर में दो बीन के आकार की या राजमा के आकार की किडनी होती है, जिनका मेन काम होता है खून को साफ करना। हर एक किडनी में सात से आठ लोब्स होते हैं और हर एक लोब में एक से डेढ़ लाख नेफ्रॉन मौजूद होते हैं। नेफ्रॉन किडनी का फंक्शनल यूनिट होता है, यानी बेसिकली ब्लड का फिल्ट्रेशन किडनी में नेफ्रॉन्स की मदद से ही किया जाता है। नेफ्रॉन्स कुछ इस तरह का दिखता है और इसका हेड एक कप के जैसा दिखता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, कप के आकार का है ना ये। इसको बोमेन्स कैप्सूल के नाम से जानते हैं या इसको बोमेन्स कैप्सूल बोलते हैं। बोमेन्स कैप्सूल के पास एफरेंट आर्टरीज अनफिल्टर्ड ब्लड लेके आती है। यहाँ पे बोमेन्स कैप्सूल में उसका फिल्ट्रेशन होता है और फिर इफरेंट आर्टरीज के थ्रू यहाँ से फिल्टर्ड हुआ, साफ हुआ ब्लड वापस हमारी बॉडी में चला जाता है। अब बोमेन्स कैप्सूल की जो एपिथेलियल लेयर होती है या कह सकते हैं इनर कवरिंग जो होती है, वो हाईली स्पेशलाइज्ड सेल की बनी हुई होती है। इन सेल्स को पोडोसाइट बोलते हैं। ये पोडोसाइट्स हेल्प करते हैं कि जब ब्लड बोमेन्स कैप्सूल में फिल्ट्रेशन के लिए आए तो इम्प्योरिटीज के साथ प्रोटीन का फिल्ट्रेशन ना होने दे, यानी पोडोसाइट्स बेसिकली प्रोटीन को urine के रास्ते बाहर आने से रोकते हैं। अगर पोडोसाइट्स नहीं होते तो यहाँ मौजूद ब्लड के अंदर जितनी भी इम्प्योरिटीज हैं उसके साथ हमारे शरीर से प्रोटीन भी urine के रास्ते बाहर आ जाता और शरीर में प्रोटीन की भारी मात्रा में कमी हो जाती। तो I hope आपको यहाँ तक अच्छे से समझ आ गया होगा कि हमारी किडनी का स्ट्रक्चर कैसा है और उसमें कौन-कौन सा पार्ट क्या-क्या रोल प्ले करता है। तो अब nephrotic syndrome के बारे में समझते हैं। Nephrotic syndrome की कंडीशन में किसी कारण से ग्लोमेरुलस में इन्फ्लेमेशन या कह सकते हैं सूजन हो जाती है। ये इन्फ्लेमेशन होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि हाइपरटेंशन, बीपी का बढ़ना, या कुछ एंटीबॉडीज भी ये सूजन कॉज कर सकते हैं। हमारे शरीर में मौजूद इम्यून सेल्स की वजह से भी ये सूजन हो सकती है। मतलब इसके काफी सारे कारण हो सकते हैं, कोई एग्जैक्ट कॉज इसका नहीं होता है। और ग्लोमेरुलस में भी स्पेसिफिकली ये जो स्पेशल सेल्स मौजूद होते हैं जिन्हें हम पोडोसाइट्स बोलते हैं, उनमें इन्फ्लेमेशन और डैमेज होता है। अब जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि पोडोसाइट्स प्रोटीन को ब्लड से फिल्टर होने से रोकते हैं, लेकिन जब पोडोसाइट्स में इन्फ्लेमेशन हो जाती है या डैमेज हो जाता है तो ब्लड से प्रोटीन फिल्टर होके urine के रास्ते बाहर आने लगता है। इसमें मरीज को एक दिन में 3.5 ग्राम से ज़्यादा प्रोटीन urine के रास्ते बाहर आने लगता है। और जैसे कि आप जानते होंगे कि हमारे शरीर में मौजूद इम्यूनोग्लोबिन्स जो बीमारी से लड़ने में हमारी हेल्प करते हैं, वो भी एक तरह का प्रोटीन ही होते हैं। तो बाकी प्रोटीन के साथ वो भी हमारे शरीर से फिल्टर आउट होने लग जाते हैं और पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर आने लगते हैं। इम्यूनोग्लोबिन के बाहर आने की वजह से शरीर में अलग-अलग तरह के इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वहीं urine में प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा हाई होती है और साथ ही urine में ब्लड भी आने लगता है। लेकिन कितनी मात्रा में ब्लड urine से बाहर आ रहा है वो डिपेंड करेगा कि किडनी में कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है। यानी अगर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ होगा, ज़्यादा डैमेज हुआ होगा तो ज़्यादा ब्लड बाहर आएगा। प्रोटीन लॉस की वजह से बॉडी में हाइपोप्रोटीनीमिया होने लगता है और क्योंकि एल्ब्यूमिन भी प्रोटीन का ही एक टाइप होता है तो मोर स्पेसिफिकली मरीज को हाइपोएल्ब्यूमिनिया होने लगता है। मरीज का हाइपोएल्ब्यूमिनिया होने के कारण बॉडी उसके लीवर को ज्यादा प्रोटीन बनाने को बोलती है। एक तरह से डिफेंस मैकेनिज्म एक्टिव हो जाता है ताकि जो लॉस हुआ है उसको कंपनसेट किया जा सके। ऐसे में लीवर और ज्यादा काम करने लगता है ताकि एल्ब्यूमिन को ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस कर सके, बट साथ में वो कोलेस्ट्रॉल भी बनाना शुरू कर देता है। इसी के साथ ये हाइपोप्रोटीनीमिया और हाइपोएल्बुमिनिया की वजह से ब्लड वेसल्स में ऑन्कोटिक प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। Normal oncotic pressure water and electrolyte को ब्लड वेसल्स में ही पकड़ कर रखता है, लेकिन जब इस कंडीशन में ऑन्कोटिक प्रेशर डिक्रीज होने लगता है तो उसकी वजह से water and electrolytes blood vessels से निकलकर इंटरस्टिशियल स्पेस में जाने लगते हैं, जिसकी वजह से मरीज को हाथ पैरों पर स्वेलिंग हो जाती है, आईज के चारों तरफ स्वेलिंग हो जाती है, पेट में पानी भर जाता है, मरीज को बहुत ही ज्यादा थकान होने लगती है और नेल्स में ऐसे सफेद लाइन दिखने लगती है। अब मरीज को जो ये शरीर में सूजन होती है, क्योंकि ब्लड वेसल से पानी बाहर आ गया है इंटरस्टिशियल स्पेस में, इसकी वजह से ब्लड वेसल्स में ब्लड वॉल्यूम काफी कम हो जाता है। अब ऑब्वियसली जब पानी और इलेक्ट्रोलाइट इंटरस्टिशियल स्पेस में चले जाएंगे तो ब्लड वॉल्यूम तो कम होगा ही। ब्लड वॉल्यूम के कम होने की वजह से दिल के पास पंप होने के लिए जो ब्लड हर मिनट पहुंचता है वो कम जाने लगता है, उसकी मात्रा कम हो जाती है, जिसकी वजह से हार्ट काफी कम ब्लड ही शरीर में सर्कुलेशन के लिए पंप कर पाता है। ब्लड सर्कुलेशन में ब्लड कम होने की वजह से किडनी के पास जाने वाला ब्लड भी कम हो जाता है। किडनी के पास कम ब्लड जाने की वजह से नेफ्रॉन्स के पास कुछ स्पेशल सेल्स होते हैं जो ट्रिगर हो जाते हैं और वो रिनिन नाम का एक केमिकल प्रोड्यूस करने लगते हैं। ये renin renin angiotensin aldosterone system को एक्टिवेट कर देता है। इस सिस्टम के एक्टिवेट होने से किडनी के अंदर वाटर और सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन रेट बढ़ जाता है, यानी किडनी वाटर और सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन बढ़ा देती है। इसका रीअब्जॉर्प्शन बढ़ने से शरीर के अंदर सोडियम और वाटर की मात्रा बढ़ जाती है और अल्टीमेटली ये दोनों ही चीज और ज्यादा एडिमा को कॉज करती है। तो ये सब होता है nephrotic syndrome में। I hope आपको ये सब समझ में आया होगा। तो अब अगर आगे आपसे कोई टेट्रेड ऑफ nephrotic syndrome पूछे तो आप कॉन्फिडेंटली बता सकते हैं कि nephrotic syndrome में urine के साथ प्रोटीन शरीर से बाहर आने लगता है, जिसकी वजह से मरीज को प्रोटीन यूरिया होता है और इस प्रोटीन यूरिया की वजह से मरीज को झाग वाला urine आने लगता है। दूसरा, मरीज को हाइपोएल्बुमिनिया होता है, जिसकी वजह से शरीर और लंग्स में पानी भर जाता है और लंग्स में पानी भरने की वजह से मरीज को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। मरीज को हाइपर कोलेस्ट्रोलीमिया होने लगता है, जिसकी वजह से मरीज की आईज और नकल्स के पास कोलेस्ट्रॉल की गांठें भी दिखने लगती है और मरीज को ज्यादातर पैरों और आईज के पास सूजन होने लगती है। So this is all about pathophysiology of nephrotic syndrome. इसके पार्ट टू वीडियो में हम nephrotic syndrome को मेडिकली कैसे मैनेज करते हैं वो डिस्कस करेंगे।
Thank you for watching. For more videos, please do like and subscribe to this channel.